वीडियो के इस अंक में हम आपका एक बाद फिर स्वागत करते हैं आज का हमारा विशय है अशुद्धियों को शोधन यानि रेक्टिफिकेशन ओफ एरर्स जब भी कभी हम लोग अकाउंटिंग प्रासेस के अंदर तलपट का निर्माण कर चुके होते हैं यानि ट्रायल वैलेंस हम बना चुके होते हैं तो ट्रायल वैलेंस बनाने का एक उदेश जो अभी हमने पिछले वीडियो में डिसकस किया था कि एक उदेश होता है कि इसमें कोई गणिती अशुद्धिती तो नहीं है या फिर ये कहें कि कोई इसमें लिखांकन की दृस्टी से कोई तूटी तो नहीं रह गई है और अगर तूटी रह गई है तो उसका पता कैसे लगाया जाए यदि हमें तुटी का पता चल जाता है तो हम लोग उनका शोधन करते हैं जिसका नाम है अशुधियों का शोधन यानि Rectification of Errors तो यही आज हमारा विशे है इस विशे को समझें उससे पहले हम यह जानना चाहेंगे कि अशुधियां कितने प्रकार की होती है और उसको हम लोग क्या वो खाता भई को कैसे प्रभावित करती है वो एक पक्षे होती है या दुए पक्षे होती है उससे पहले हम इसके बारे में प्रकार के बारे में जानना चाहेंगे अशुधियों के प्रकार अशुद्धियों के प्रकार के बारे में जब हम लोग जर्चा करते हैं तो सबसे पहले हम यह तैग करते हैं कि क्या यह clerical errors है या accounting errors है इसी के अधार पर हम लोग इसको लेके चलते है सबसे पहले clerical errors यानि कि लिपी की अशुद्धिया clerical errors बच्चों हमने इसको क्या नाम दिया clericals क्योंकि accounting का काम यानि लेखांकन का काम हम लोग सारे मिलके करते हैं मानवी एक काम है जब हम कोई काम करते हैं तो उसमें अशुद्धी होने की संभावना बनी रहती है इसलिए इसको नाम दिया गया clerical errors जिनको हमने आगे वर्गिकरत किया है लोग अशुद्धी Error of Omission Error of Omission ये भी दो प्रकार की होती है आंशिक यानि पार्चल पूर्ण यानि Complete Omission लिपी की अशुद्धी उसमें सबसे पहले हमने ली लोग अशुद्धी लोग अशुद्धी यानि की Error of Omission है Error of Omission दो होती है आंशिक और पूर्ण यानि पार्चल और Complete दूसरी होती है Error of Commission Error of Commission जिसको हम खातों की अशुद्धी भी बोलते है Error of Commission इसके क्या एक्जाम्पल है जाउधारण है तीसरा है संपूरक अशुद्धी कम्पन्सेटिंग अशुद्धी बोल देते हैं दूसरा जो प्रकार है वो है किसी भी लेंदिन को लिखते हैं मान लेते हैं कि हमने राम से दो हजार रुपे का माल खरीदा हमने राम से दो हजार रुपे का माल खरीदा यदि हम राम से दो हजार रुपे का माल खरीदे हैं तो हम उसको जर्नल में एंट्री बनाएंगे purchase account debit to RAM 2000 रुपए अगर हमने राम से 2000 रुपए का माल खरीदा तो हमने entry बनाई purchase account debit to RAM परन्तु जब इसको हमने ledger में post करना शुरू किया यानि उसकी खतव नहीं करनी शुरू की तो purchase account में हम 2000 रुपए posting करना भूल गए तो एक site पे हमने posting नहीं की इसलिए हम इसको partial omission यानि आंशिक अशुद्धी बोल रहे हैं क्योंकि purchase account के debit side पे हमने 2000 रुपए का अंकन करना चाहिए था जो हमने नहीं किया तो ये low पशुद्धी और वो भी आंशिक debit, RAM account, credit तो ना हमने purchase में लिखा ना हमने RAM के account में लिखा, ना हमने debit में लिखा, ना हमने credit में लिखा, तो ये पूरी की पूरी इस प्रविस्थी को हम record करना भूल गए तो ये हुई error of complete omission यानि कि हमने पूर्ण रूप से उसको लिखना ही खूल गए अगर इसी लेंदेन के अंदर हम जानना चाहें कि error of commission क्या होती है तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं हमें purchase account को 2000 रुपे से debit करना चाहिए था परन्तु हमने 2000 की बज़ाए केवल 200 रुपे से ही उसको debit कर दिया अब आप देख रहे हैं बच्चो purchase account इस लेंदेन के अंदर 2000 रुपे से debit होना चाहिए था परन्तु हमने उसको debit कितने से किया केवल 200 रुपे से इसको हम बोलते हैं error of commission यानि कि amount में जो difference आ गया वो 1800 रुपे का difference आ गया 2000 रुपे से purchase account debit होना चाहिए था क्रे अकाउंट को debit कर देना चाहिए था परन्तु हमने केवल उसके debit में 200 रुपे डाले 1800 रुपे कम डाले तो ये हो गई error of commission तीसरी होती है compensating errors यानि समपूर का शुद्धी या फिर बोलिए छती पूर का शुद्धी यदि हम गलती से क्रे अकाउंट को यानि क्रे खाते को 2000 रुपे से हमने गलत debit कर दिया है हमने debit किया wrong debit किया लेकिन क्रे खाते को किया और उसी के साथ यदि हम एक और account कर दें विक्रे अकाउंट यानि की sales अकाउंट 2000 रुपे से हमने गलती से उसे access credit कर दिया यानि ज़्यादा credit कर दिया उदर देखें 2000 रुपे हमने ज़्यादा debit किये क्रे खाते में उदर हमने 2000 रुपे विक्रे खाते में debit किये यानि debit में भी 2000 रुपे आ गए, credit में भी 2000 रुपे चले गए और एक अशुद्धी ने दूसरी अशुद्धी को compensate कर दिया, यानि एक अशुद्धी ने दूसरी अशुद्धी को संपूरक कर दिया, trial balance में इस तरह की कहीं कोई गलती हमें locate नहीं होगी, अब आप यहां से समझ सकते हैं, क्या ये वाली गलती तलपट से मिल जाएगी, तो इसका answer है, हाँ, ये तलपट जो है, प्रदर्शित करेगा, यानि ये वाली गलती को तलपट प्रदर्शित करेगा, क्या complete omission को तलपट से locate किया जा सकता है, तो इसका answer है, नहीं, क्योंकि complete omission दोनों साइड से ही हट गई है ना वो debit में गया ना वो credit में गया इसलिए इसको तलपट locate नहीं कर पाएगा क्या error of commission को तलपट locate करेगा तो इसका अगतर है हाँ ये करेगा ये तलपट से प्रदर्शित हो जाएगी यानि कि आपको दिख रहा है trial balance जो है इस गलती को पैचान किया हमें बता देगा इस वाली गलती को भी तलपट से प्रदर्शन उसका हो जाएगा ये प्रदर्शित करेगा शो करेगा इसे क्या compensating errors trial balance से locate हो पाएगी तो इसका answer है नहीं क्योंकि trial balance के debit side में भी गलती से इतना माउंट चला गया और credit side में भी इतना माउंट चला गया इसलिए ये गलती हमें पता नहीं चल पाएगी अब आती है शद्धानती को शुद्या यानि error of principle आखिर ये शुद्धी होती किया था तो दो तरेके की हम लोगों ने खर्चों को लिखा एक होते हैं पूंजी गदखर्चे और एक होते हैं आयेगत खर्चे यानि कि capital expenditure और revenue expenditure अगर किसी कोई हम लोग कोई संपत्ती खरीते हैं अगर हम किसी संपत्ती को खरीते हैं तो वो एक पूंजी गत व्याय है यानि capital expenditure है और capital expenditure के संबंदित में हमारे को एक सद्धान्त है कि जो भी capital expenditure हो वो assets के नाम से debit होना चाहिए यानि कि उस संपत्ती के नाम से debit होना चाहिए परन्तु हम लोग तुरुटिवस या भूलवस हम उसको आईगत मान लेते हैं और जो संपत्ती हमने खरी दी थी उसको क्रै खाते के अंदर debit कर दिया जाता है अगर ऐसा हुआ कोई संपत्ती हमने खरी दी उसको संपत्ती अकाउंट में हमने debit नहीं किया बलकि उसको क्रै खाते में debit कर दिया ऐसी अशुद्धी को हम लोग सधांतिक अशुद्धी या error of principle कहते हैं क्या ये तलपट से प्रदर्शित होगी तो इसका उत्तर है नहीं ये तलपट से प्रदर्शित नहीं होगी तो हमें ये समझ में आ रहा है आंशिक अशुद्धी जो लोब की आशिक हुई है वो तलपट से प्रदर्शित होगी Error of Mission ये भी तलपट से प्रदर्शित हो जाएगी अब हम लेखांकन की दृष्टी से जब उनका अशुद्धियों का शोधन यानि रेक्टिफिकेशन करने की कोशिस करेंगे तो हम ये जानने की कोशिस करेंगे कि रेक्टिफिकेशन आफ एरर यानि उसको शोधन करने की दृष्टी से हमने अशुद्धियों को दो प्रकार में डिवाइड कर दिया उसको दो प्रकार में वगिकर्प कर दिया एक पक्षिय अशुद्धी यानि one-sided error एक पक्षिय अशुद्धी और यह है यहाँ पे दूसरा प्रकार है दूपक्षिय अशुद्धी यानि two-sided error एक पक्षिय शुद्धी उनको दो तरीके से उनका शोधन किया जा सकता है उनको rectify किया जा सकता है आप यहां से समझ रहे होंगे एक पक्षिय शुद्धी हम किसे कहते हैं जो केवल एक ही खाते को किसी तरह किसे उसके उपर असर डाल रही है यानि कि केवल debit पक्षिय और या तो उसका असर आ रहा है या फिर उसका असर credit पक्षिय और आ रहा है अगर एक ही पक्षिय और उसका असर आ रहा है तो उसको हम लोग suspense account या तो खोल सकते हैं दिपक्षे जित्री भी अशुद्धी होती हैं वो अशुद्धिया होती हैं जो दो अकाउंट्स को एफेक्ट करती हैं उनको हम लोग एक Rectified Journal Entry बनाते हैं Rectified Journal Entry यानि कि एक नई प्रविस्थी हम लोग यहाँ पे बनाएंगे नई प्रविस्थी हम लोग पास करेंगे जो की अशुद्धियों का शोधन करेगी अब कैसे करते हैं इसको एक example की help से समझते हैं और बताते हैं पहले हम यह one sided आरेट लेते हैं इसका example नमबर एक विक्रे खाते का योग दो हजार रुपै कम पाया गया तो यहाँ पे हमें पता लग रहा है विक्रे खाता यानि sales account विक्रे खाता यानि की sales account अगर sales account का total 2000 रुपै कम है या sales book का total 2000 रुपै कम है तो यह एक पक्षिय शुद्धी होगी क्योंकि सिर्फ गलती हमें कहा मिल रही है विक्रे खाते में यानि की sales account में वन साइडेड एरर दो तरीके से ठीक की जा सकती है या तो हम सस्पेंस अकाउंट खूले या बिना सस्पेंस अकाउंट मैं आपको दो तरीके से करके दिखाता हूं अगर हम सस्पेंस अकाउंट खूलना नहीं चाहते और हम इस अशुद्धी को ठीक करना चाहते हैं तो विक्रे खाते का टोडल 2000 उपे कम पाया गया हमें पता है अगर सेल्स अकाउंट को डैबिट करेंगे यानि उसको अगर उसके अकाउंट के नाम पक्ष में डालेंगे तो उसका बैलन्स कम हो जाएगा अगर उसको क्रेडिट करेंगे तो उसका बैलन्स बढ़ जाएगा यहाँ पर हमें इस कलती में दिखाई दे रहा है इस तुरूटी में हमें स्पस्ट हो रहा है कि इसका 2000 रुपए का balance कम पाया गया इसको ठीक करने के लिए हमें 2000 रुपए इसके बढ़ाने पड़ेंगे और अगर हमें इसको बढ़ाना है तो हम इसके credit side पर लिखेंगे by under cost of sales account 2000 रुपए तो बच्चों यहां से बिल्कुल first हो रहा है कि हमने 2000 रुपए इसके credit side पर डाल दिये यानि 2000 रुपए के जो कम था वो 2000 रुपए बढ़ गया तो यह था कि किस तरीके से बिना suspense account खोले हमने इस अशुद्धी को ठीक कर दिया अब दूसरा है अगर हम suspense account खोलके इसको ठीक करना चाहते हैं तो हम कैसे करें हम एक general entry का format तयार करेंगे रोज नामचा का format तयार करेंगे और उस रोज नामचे के format में जो हमें पता है क्या-क्या विवरेंड हम लोग लिखते हैं यहाँ पे प्रेस संख्या लिखेंगे कितना नामपक्ष, कितना जमापक्ष suspense account हमें खोलना है एक general entry पास करेंगे suspense account हमें बढ़ाना है तो हमें पता चला, sales account को हमें credit करना है क्योंकि sales account हमें बढ़ाना है पर debit side पे हम उसे suspense account यानि हम इसकी rectified general entry बनाएंगे suspense account debit यानि उचनती खाता अकाउंट debit to sales account 2000 रुपए यानि यहाँ बिलकुल इस उधारन से स्पस्ट होता है एक पक्षिय और शुद्धियों को ठीक करने के दो तरीके है या तो आप suspense account खुले यानि उचनती खाता तयार करें या बिना suspense account खुले अगर हमें बिना suspense account खुले अगर वो ठीक करना है तो हम उस account के उस side के उपर उतनी राशी को लिख देंगे तो हमने 2000 रुपे उसके credit side पे डाले और sales account का total योग जो है वो 2000 रुपे बढ़ गया अगर हम इसी error को उचनती खाता खुल कर ठीक करना चाहते तो हम इस तरीके से एक journal entry पास करेंगे suspense account डाविट side पे 2000 रुपे sales account credit 2000 रुपे यह एक पक्षिय अशुद्यों को ठीक करने के दो तरीके और एक उधारण की सायता से हमने दोनों आपको first किये अब हम जानेंगे कि दुपक्षिय अशुद्यों का किस तरीके से शोधन किया जाता है एक उधारण हम लेते हैं हमने एक व्यवसाई ने प्लांट एंड मशिनरी एक लाख रुपे की क्रै की जिसको क्रूटी वर्ष क्रै खाते में लिख दिया गया बच्चो अगर हम इस उधारण को बहुत ध्यान से देख रहे हैं प्लांट एंड मशिनरी अगर हमने एक लाख रुपे की खरीदी है तो प्लांट एंड मशिनरी के अकाउंट में डेबिट करना चाहिए था परन्तु गल्पी से हमने उसको परचेज अकाउंट में डेबिट किया यानि यह दो पक्षे शुद्धी हो गई एक प्लांट एंड मशिनरी अकाउंट डेबिट होना चाहिए था जो नहीं हुआ क्रै अकाउंट यानि परचेज अकाउंट वो डेबिट हो गया जो की नहीं होना चाहिए था तो यह दो पक्षे शुद्धी हो गई प्लांट मशिनरी अकाउंट में भी गड़ड है और क्रै अकाउंट में भी गड़ड है तो हम देखते हैं कि किस तरीके से इसका राक्टिफिकेशन किया जाए जब हमने प्लांट मशिनरी खरी दी तो हमें सही एंट्री यानि करेक्ट एंट्री क्या बनानी चाहिए थी करेक्ट क्या है और हमसे गलत क्या हुआ तूटी क्या हुई यानि कि रांग हमसे क्या हुआ दोनों को अगर एक बार पस्ट रुप से देखेंगे तो आपको पस्ट होगा कि आखिर इसको सही कैसे किया जाए अगर हमने plant and machinery एक लाख रुपय की खरीदी थी तो हमें इसकी entry बनानी चाहिए थी plant and machinery account debit to name of seller जो भी जिससे भी हमने खरीदी है एक लाख रुपया यह सही entry है पर जैसा कि यह हमें बता रहा है कि हमने trutiverse उसको crack हाते में लिख दिया यानि हमने इसकी entry बनाई purchase account debit to name of a person जिससे हमने उसको खरीदा एक लाख रुपय अब इन दोनों प्रविष्टियों को देखने से तो नात्मक अध्यन करने से बिलकुल हमें सपस्ट हो रहा है कि name of seller अपनी जगे सही है यानि credit side सही है plant and machinery को debit होना चाहिए था जो नहीं हुआ purchase account को हमने debit कर दिया जो नहीं होना चाहिए अब इसको ठीक कैसे करें जो purchase account हमने गलती से debit किया हम उसको credit कर देंगे और जो plant and machinery हमें debit करनी चाहिए थी वो हमें debit कर देना चाहिए यानि हम इसकी rectified general entry बनाएंगे plant and machinery account debit to purchase account to purchase account एक लाख रुटे अब आपको यहां से बिल्कुल स्पस्ट हो रहा होगा कि जो account हम गलती से debit कर देते हैं उसको ठीक करने के लिए वापस हम उसको credit कर देते हैं और जो account हम एक तही तरीके से debit करना चाहिए हम उसको debit side पर लिख देते हैं इस तरीके से ये entry पास करके इस two-sided error को हम ठीक कर सकते हैं और अभी हमने इससे पहले सिखा था कि जो दीपक्षिय अशुद्धी होती है यानि two-sided error होती है उसको ठीक करने के लिए rectified general entry इवना जाती है जिसमें suspense account का कहीं कोई जिक्र नहीं होता तो ये है दीपक्षिय अशुद्धी एक और उधारण लेते हैं इसके अंदर अगर हम चाहें तो बहुत सारे उधारण को एक साथ एक अठा भी कर सकते हैं जैसे purchase account purchase account यानि crackाता यानि का योग 2000 रुपए कम पाया गया अब आप देख रहे हैं ये जो हमने उधारण लिया है जो हमने एक्जामपल लिया है इसमें purchase account का टूटल 2000 रुपए कम है तो सिर्फ गलती एक पक्ष में है और वो पक्ष है purchase account one-sided error अभी हमने सीखा था ये one-sided error अगर error आ जाती है तो उसको ठीक करने के लिए या तो suspense account उपन करें या without suspense account जैसा भी प्रशन के इंदर हमें निर्देश दिया जाए हम उसके अनुसार उसको हल करें तो मैं दोनों तरीके से एक बाद फिर करके दिखाता हूँ अगर हमें suspense account खूलना है तो हमें पता है क्रेखाता यानि purchase account अगर debit किया जाए तो बढ़ेगा credit किया जाए तो खटेगा अगर तूटी हमें दिखाए दे रही है कम पाया गया ठीक करने के लिए उसको बढ़ाना पड़ेगा और बढ़ाने के लिए उसे हमें debit करना है यानि rectified entry बनेगी purchase account को हम debit करें to suspense अगर हम suspense account खूलना चाहते हैं तो 2000 रुपे वहां लिखा हुआ है तो हम 2000 रुपे से suspense account खूल के इस entry को यानि उधारण नमबर 2 को हम उसे ऐसे ठीक कर सकते हैं अगर हम इसको चाहते हैं कि बिना suspense account खूले इसको ठीक किया जाए तो हम purchase का एक account तयार करेंगे यह purchase account है debit और credit जैसा कि अभी मैंने आपको बताया purchase account को debit करने से इसका balance बढ़ता है क्योंकि हमें कम total मिल रहा है इसका बढ़ाना है इसके debit side पे हम इसको यहाँ पर two undercast of purchase account लिख देंगे 2000 रुपए की amount को debit side पे लिखेंगे और यह error ठीक हो गई बिना suspense account बिना उचनती account खूले तो यह दो चीज़े हमें clear होती है इन दो अधारण से तीसरा अधारण हम लेते हैं purchase of goods यानि कोई माल हमने खरीदा 2000 रुपए का entered in sales entered in sales book अब आप देखें यह ऐसी error है जो purchase account को भी effect कर रही है sales account को भी effect कर रही है और साथी साथ उस account में भी गड़ड़ाई है जहां से हमने यह माल खरीदा है अगर हमने purchase of goods 2000 रुपए का माल अगर हमने खरीदा है तो हमें entry बनानी चाहिए थी purchase account debit to name of person 2000 रुपए यह सही है परन्तु हमने क्या किया उसको sales book में लिख दिया यानि कि हमने entry pass की name of person account debit to sales 2000 रुपए बच्चों आप देख रहे होंगे कि यह गलत entry हमसे pass हुई और यह सही entry अब यह एक ऐसी entry है जो purchase को भी असर कर रही है sales को भी असर डाल रही है और साथी साथ जिससे हमने transaction किया है जिससे लिंदिन हमने किया है उसको भी प्रभावित कर रही है इसको कैसे ठीक किया जाए इसको ठीक करने का तरीका जो entry हमने सही pass की है वो तो हमें करनी ही करनी है परन्तु जो गलत entry हमने pass की है उसको हम विप्रीत entry pass कर देंगे यानि name को हम credit करेंगे sales को हम debit करेंगे तो इसका प्रभाव शुन्य हो जाएगा और जो entry हमें जो प्रविष्टी हमें pass करनी चाहिए थी उसको हम pass करेंगे इसको करके दिखाते है परचेज अकाउंट डेबिट sales अकाउंट डेबिट to name of person यानि कि ये entry तीन अकाउंट को effect कर रही है 2000 रुपे परचेज अकाउंट डेबिट होना चाहिए था जो हमने कर दिया 2000 रुपे से sales अकाउंट को हमने डेबिट इसले किया क्योंकि हमने sales अकाउंट को गलती से क्रेडिट कर दिया था और जिस व्यक्ति से ये transaction हुई उसको हमने वापस 4000 रुपे से क्रेडिट किया क्योंकि उसको हमने 2000 से debit कर दिया था उसको ठीक करने के लिए उसका प्रभावशन ने करने के लिए उसको credit किया साथ इसाथ 2000 रुपे और हमें करने पड़े क्योंकि 2000 रुपे उसके credit side पे आना चाहिए था इससे यह first होता है कि कितनी तरह की अशुद्या हो सकती है यह वी पक्षी अशुद्य थी उसको कैसे ठीक किया यह one-sided one-sided error थी इसको हमने suspense account और बिना suspense account के कैसे ठीक किया और यह ऐसी error है जो एक साथ तीन खातों को प्रभावित कर रही है और अगर ऐसी error आए तो उसको कैसे ठीक किया जाता है तो बच्चो इन सारे उधारन को देखने के पस्चात हमें सपस्ट होता है कि rectification of error यानि अशुद्यों का शोधन करने के लिए हम दुबारा से एक rectified general entry पास करते हैं और उस rectified general entry के पास करने से जितनी भी हमसे गलतिया होई थी वो सारी गलतिया अपने आप स्वताहई ठीक हो जाती है मुझे आशा है और विश्वास है कि आप लोग को ये सारा का सारा हमारा इस विशय का जितनी विशय विस्तु थी आपको समझ में आई होगी और rectification of error आपको बहुत अच्छे से स्पस्ट हो गया होगा इस वीडियो के लिए यही तक धन्यवाद